हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में सिंपल Latkan design बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए हमने दो कलर के फैब्रिक लिए हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले देखिए हमें इस तरीके से मेज़र कर लेना है फैब्रिक को। यहाँ पर देखिए लंबाई में लिया है हमने तीन इंची और चौड़ाई में भी हमने लिया है तीन इंची। और जो दूसरे कलर का फैब्रिक है उसकी भी लंबाई चौड़ाई आधा इंच कम रखना है। यहाँ पर लिया हमने ढाई इंची और चौड़ाई में भी लिया है ढाई इंची। अब इसके बाद देखिए हमें इस तरीके से एक फैब्रिक को लेना है और इसे ट्रायंगल आकार में फोल्ड कर लेना है। इसके बाद देखिए दूसरे वाले फैब्रिक को भी लेना है और उसे भी ट्रायंगल आकार में फोल्ड कर लेना है। अब देखिए दो दोनों फैब्रिकों को इस तरीके से रख लेंगे। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है हमें। इसके बाद देखिए यहाँ से इस तर, अच्छे तरीके से सिलाई को पेस्ट करेंगे और सेंटर वाले हिस्से में आने के बाद इस तरीके से सिलाई को रिटर्न करना है। और यहाँ पर देखिए इस वाले नुक्के को भी हमें इसी तरीके से फोल्ड कर देना है अंदर की साइड। तो इस तरीके से दो दोनों कोनों को हमने फोल्ड कर दिया है अंदर की साइड। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमें जो दूसरा Latkan design है उसे भी रेडी करना है। तो इसके लिए देखिए हमें सबसे पहले येलो वाले फैब्रिक को ट्रायंगल आकार में फोल्ड करेंगे और दूसरे कलर को भी इसी तरीके से ट्रायंगल आकार में फोल्ड कर लेंगे और दोनों को इसी तरीके से करेंगे जिस तरीके से हमने पहले वाले लटकन को किया था। तो इस तरीके से दोनों को बराबर मेज़र करके रख लेंगे। इस तरीके से रखने के बाद यहाँ भी देखिए हमें इस तरीके से इसके नोक को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से फोल्ड करना है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे इसको और सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट करेंगे। देखिए इस तरीके से हमारे दोनों रेडी हो गए हैं Latkan design. अब यहाँ पर हम रेडीमेड डोरी लेंगे और यहाँ पर सेंटर वाले हिस्से में डोरी को रखना है और इस तरीके से देखिए इसको फोल्ड करना है। अब इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ पे हमें सिलाई को पेस्ट करना है। तो दोनों को बराबर मेज़र करने के बाद इस तरीके से आप सिलाई को पेस्ट कर लें। सिलाई को पक्का करना है।
और इस तरीके से देखिए हमने सारे हिस्से में सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट कर लिया है। अब इसको हम सीधा करेंगे। देखिए तो इस तरीके से इसको सीधा करना है। इस तरीके से देखिए सीधा कर लिया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा जो फ्लाइंग Latkan है वो बनकर रेडी हुआ है। अब दूसरे वाले को हमें देखिए इस तरीके से अटैच करना है। यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे, इसकी नोक को नीचे वाली साइड रखना है और ऊपर वाला हिस्सा ऊपर की साइड। और इस तरीके से एक इंच जगह छोड़ते हुए इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और जो बाहर की साइड है वहाँ से सिलाई को पेस्ट करेंगे। तो इस तरीके से सिलाई को डबल करके अच्छी तरीके से आप पेस्ट कर लें। अब इसके बाद देखिए इसको सीधा कर लेंगे हम। तो इस तरीके से देखिए हमारा जो Latkan design है वो बनकर रेडी हो गया है। आप दूसरा भी Latkan design इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप तीन भी डिज़ाइन में बना सकते हैं। यहाँ पर हमने दो दो ही बनाए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग तीन या फिर चार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये Latkan design वीडियो कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank.